हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ की मैथ से एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 10 है और इस वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। आप बस ध्यान से देखिएगा, अंत तक देखिएगा। चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। यहाँ पे an express train takes 1 hour less than a passenger train to travel 132 kilometre between Mysore and Bengaluru without taking into consideration the time they stop at their intermediate station. If the average speed of the express train is 11 kilometer per hour more than that of the passenger train, find the average speed of the two trains. ठीक है, यहाँ पे मैं पहले कुछ चीजें बता देता हूँ। जैसे जो टाइम डिफरेंस है वो 1 आवर है, जो टोटल डिस्टेंस है वो 132 किलोमीटर है। ये जो बोला गया है without taking into consideration of the time they stop at their intermediate station, यानी कि जो स्टेशन पर ट्रेन रुकती है ना, उस टाइम को कंसीडर नहीं किया जा रहा है, उस टाइम को छोड़ दिया गया है। और जो उनकी एवरेज स्पीड है express train की, वो passenger train से 11 किलोमीटर पर आवर मोर है, यानी कि ज्यादा है। किसकी ज्यादा है? express train की ज्यादा है, passenger train की कम है। तो हमें इन्हीं दोनों ट्रेन की स्पीड बतानी है, यानी कि express train की स्पीड क्या है और passenger train की स्पीड क्या है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे सॉल्यूशन। अब यहाँ पे हमें लेट करना पड़ेगा, तो passenger train की स्पीड कम है, उसी को लेट करते हैं। Let the average speed of passenger train is x kilometer per hour. तो जब passenger train की स्पीड x किलोमीटर पर आवर है तो फिर टाइम क्या होगा, है ना? Time taken is equal to, देखो टाइम इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपान स्पीड। क्या होता है? Time is equal to distance upon speed. तो यहां पर टोटल डिस्टेंस हमें दिया गया है 132 किलोमीटर, तो ये हो जाएगा 132 अपान स्पीड हमने लेट कर रखा है x, तो ये हो जाएगा 132 अपान x आवर्स। टाइम किस में होगा? आवर्स में होगा। ठीक है, ये तो हो गया हमारा passenger train के केस में। express train के केस में क्या होगा? अब देखो express train की जो स्पीड है ना वो 11 किलोमीटर पर आवर मोर है, and average speed of express train is, देखो passenger train x है और express train जो है वो 11 किलोमीटर पर आवर मोर है, तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा 11, ये हो जाएगा किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पर टाइम टेकन कितना हो जाएगा, time taken is equal to, time का फार्मूला हमने आपको बता ही रखा है कि t is equal to d upon s, यानी कि डिस्टेंस अपान स्पीड। तो यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो तो सेम ही रहेगा 132 किलोमीटर, स्पीड हो जाएगा x प्लस 11 और ये टाइम आवर में होगा, ठीक है। अब मैंने आपको देखो, मैंने आपको पिछले क्वेश्चंस में बता रखा है कि हम जो टाइम्स होता है उसका डिफरेंस ऐसे लेते हैं, या तो फिर T one minus T two is equal to time difference, ठीक, या फिर T two minus T one is equal to time difference, ये लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब टी पहले आएगा कि टी टू पहले आएगा, ये कैसे डिसाइड करते हैं, तो ये हम स्पीड से डिसाइड करते हैं। देखो यहाँ पर x है, यहाँ पर x प्लस इलेवन है, अब स्पीड कौन सी मोर होगी, तो ये वाली स्पीड ज्यादा होगी, express train की स्पीड ज्यादा होगी। अगर स्पीड ज्यादा होगी तो टाइम कम होगा, ठीक है, अगर स्पीड ज्यादा होगी तो टाइम कम होगा, यानी कि ये वाला टाइम ज्यादा होगा, ये वाला टाइम कम होगा। तो टी वन टाइम में से टी टू टाइम को माइनस करेंगे। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब देखो ये हमारा हो जाएगा T one one hundred thirty two upon x minus one hundred thirty two upon x plus eleven is equal to one. Time difference कितने का है, वन का। देखो यहाँ पर टाइम डिफरेंस वन आवर का है। तो इतना आप राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ तक हम सॉल्व कर चुके थे, अब इसे आगे सॉल्व करेंगे। देखो ये फ्रैक्शन के फॉर्म में है, जैसे हमारे पास होता था one upon A minus one upon B, तो ऐसे इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कराते थे। तो यहाँ पर इसको भी वैसे ही सॉल्व करेंगे तो उस केस में क्या हो जाएगा, one thirty two into x plus eleven और ये माइनस हो जाएगा one thirty two into x.
अपान ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो x into x plus eleven is equal to one. अब देखो जब ये अंदर मल्टीप्लाई होगा 132, तो ये हो जाएगा 132x प्लस 11 से मल्टीप्लाई करेंगे, 11 टू जा 22, 2 कैरी, 11 थ्री जा 33 प्लस 2 35, 11 वन जा 11 थ्री 14, और ये मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा 132x, ये साइन माइनस का ही आएगा और ये अंदर मल्टीप्लाई होगा तो x into x x square plus eleven x is equal to one. देखो ये दोनों सेम सेम है, साइन अपोजिट है, कैंसिल आउट हो जाएंगे। ऊपर बचेगा आपका 1452 और ये जाएगा इधर तो ये हो जाएगा one into x square plus eleven x. अब देखो 1 से आप मल्टीप्लाई करोगे रिजल्ट वही मिलेगा, इसलिए उसको हटा दो, रखने की कोई जरूरत नहीं है। फर्दर क्या मिलेगा देखो, ये एक्स स्क्वायर है प्लस इलेवन एक्स है और ये इधर प्लस है, इधर जाके माइनस हो जाएगा 1452, तो इधर जीरो बचेगा। अब जीरो चाहे आप इस साइड लगाओ या फिर इस साइड लगाओ, रिजल्ट वही आना है। कितना हो जाएगा जीरो। तो इसे फिर राइट करेंगे मिटा करके, x square plus eleven x minus fourteen hundred fifty two is equal to zero. अब हमें इसे फैक्टराइज करना है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन जिसमें ए की वैल्यू 1 हो, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट 1 हो, तो वहां पर सी के फैक्टर फाइंड करेंगे। सी कितना है 1452, इसको फैक्टराइज करेंगे, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, अगेन टू से करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, थ्री से करेंगे थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, इलेवन से करेंगे तो इलेवन आ जाएगा क्योंकि eleven square one two one होता है, इलेवन वन जा इलेवन। अब देखो इनको ऐसे बना सकते हैं, इलेवन इंटू थ्री एक साइड कर लेंगे और eleven into two into two एक साइड कर लेंगे तो क्या मिलेगा देखो, ये हमें मिल जाएगा इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री और हमें ये मिल जाएगा इलेवन टू जा ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर, ठीक है। अब ये तो हमें फैक्टर मिल गए, एक मिल गया 33 और एक मिल गया 44। यहाँ पे दो कंडीशन वेरीफाई करनी होती है, एक इनका प्रोडक्ट सी आए और इनका एडिशन या सब्ट्रैक्शन बी आए। तो देखो जब 44 इंटू थर्टी थ्री करोगे तो ये आपको 1452 मिल जाएगा और अगर आप 44 माइनस थर्टी थ्री करोगे तो ये आपको 11 मिल जाएगा। ये दोनों ही कंडीशन को वेरीफाई करता है, तो इस केस में हमारा फैक्टर हो जाएगा 44 और 33। क्लियर बात है? फैक्टर पता चल गया, फैक्टर क्या हो गया, या तो 44 लेना है या तो 33 लेना है।
इतना पता चलने के बाद में आप इसे चाहो तो वीडियो को पॉज करके या पीछे जाके राइट कर लेना, मैं मिटा देता हूँ। अगर हम फैक्टर पता कर ले जाते हैं तो हम इसे ट्रिक के थ्रू सॉल्व कर सकते हैं। देखो कैसे, ऐसे ब्रैकेट लगाइए दो, ये जो हमारा वेरिएबल है वो x है, ठीक है, तो यहाँ पर भी x आ जाएगा और यहाँ पर भी x आ जाएगा। देखो अगर मिडल टर्म का साइन प्लस है, लास्ट टर्म का साइन माइनस है, तो जो बिगर वैल्यू है वो प्लस में आएगी, जो स्मॉलर वैल्यू है वो माइनस में आएगी। मतलब ये हो जाएगा प्लस फोर्टी फोर और minus thirty three is equal to zero. ये तो हमारे फैक्टर हो गए। यहाँ से जो रूट बनेगा x का, तो जब इज इक्वल टू के उधर जाएगा, जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, मीन्स माइनस फोर्टी फोर और ये हो जाएगा प्लस थर्टी थ्री। अब माइनस वैल्यू जो होती है वो रिजेक्ट हो जाती है, उसे हम नहीं लेते हैं, प्लस वैल्यू लेते हैं। We rejected minus forty four, therefore the average speed of passenger train is 33 kilometer per hour and average speed of express train is 44 kilometer per hour. तो ये हमारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। तो आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसको राइट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।